हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? आप देख रहे हैं हमारा channel Unlock Tech. मेरा नाम है Vivek Bhardwaj. आज मैं एक वीडियो लेकर आया हूं आप लोगों के लिए व्हाट्सएप के ऊपर। क्या हमें व्हाट्सएप बंद करना चाहिए? क्या होगा 15 मई 2021 के बाद व्हाट्सएप पॉलिसीज़ का? आप लोगों ने देखा होगा रिसेंट में कल व्हाट्सएप की न्यूज़ आई और आज से व्हाट्सएप के स्टेटस पर भी आ रहा था कि व्हाट्सएप ने अपनी पॉलिसीज़ को रिव्यूज़ करने के लिए, एक बार और सोचने के लिए तीन महीने अपनी पॉलिसीज़ को बढ़ा दिया है। जो डिवाइसेस एग्री ना होने पर टर्म्स और कंडीशंस को आठ फरवरी को बंद हो जाते, वो अब पंद्रह मई 2021 तक के लिए चले गए हैं। तो मैं आपको आज इस वीडियो में बताऊंगा कि क्या है व्हाट्सएप की पॉलिसीज़, क्या ऑप्शंस हमारे पास हो सकते हैं, क्या हमें व्हाट्सएप को आगे कंटिन्यू रखना चाहिए या नहीं रखना चाहिए। आइए हम आपको दिखाते हैं। ये वीडियो आप लोग पूरा देखिएगा क्योंकि ये बहुत इंटरेस्टिंग होने वाला है और आपको व्हाट्सएप से संबंधित पूरी जानकारी मिल जाएगी। सबसे पहले मैं आपको लेकर चलता हूँ व्हाट्सएप की ऑफिशियल वेबसाइट पर, जो कि जिसमें व्हाट्सएप ने कल ब्लॉग के माध्यम से लिख कर दिया था वहाँ पर कि उनकी पॉलिसीज़ में क्या चेंजेस आने वाले हैं। ये व्हाट्सएप की ऑफिशियल वेबसाइट है। इसमें आप नीचे की साइड स्क्रॉल करेंगे, यहाँ आप देखेंगे ब्लॉग लिखा हुआ है। ब्लॉग पर क्लिक करेंगे। ब्लॉग पर क्लिक करने के बाद आप देख सकते हैं यहाँ लिखा हुआ है giving more time for our recent update, और इसके बाद उन्होंने ये सारी जानकारी लिखी है। और व्हाट्सएप ने ये तक लिख दिया है कि हम जो है आ, कोई भी जानकारी Facebook से शेयर नहीं कर रहे हैं, आपके सारे मैसेजेस जो हैं सिक्योर हैं, एनक्रिप्टेड हैं और ये किसी के साथ साझा नहीं किए जाएंगे, ऐसा व्हाट्सएप का लिखना है। और ये जो है व्हाट्सएप ने लिखा हुआ था, देखिए मैं आपको पेन डाउन करके दिखाता हूँ। No one will have their account suspended और deleted on February eight. Now the policy at their own pace before new business options are available on May fifteen. ये व्हाट्सएप ने कल अपने ऑफिशियल अकाउंट पर जो है बोला है। और इस पॉलिसीज़ के बारे में मैं आपको एक अपने क्लासरूम के उससे बताना चाहूँगा। आप देख सकते हैं यहाँ पर जो व्हाट्सएप की पॉलिसीज़ थी, व्हाट्सएप की पॉलिसीज़ ये थी कि वो अपनी आपके डिवाइस की सारी इंफॉर्मेशन, लोकेशन, ट्रांजैक्शंस, सारी एक्टिविटीज़ को जो है Facebook और Instagram के साथ जो है शेयर करने वाला था आठ फरवरी 2021 के बाद से। लेकिन ये कहानी अब 15 मई 2021 तक चली गई है। ऐसे में हमें क्या करना चाहिए, हमारे पास क्या ऑप्शन है, क्या हम व्हाट्सएप को बंद कर दें, क्या हमें व्हाट्सएप को जारी रखना चाहिए। एक बात और मैं आपको बताना चाहूँगा, कोई भी सोशल मीडिया साइट हो, इवन आपका मोबाइल, जो मोबाइल आप यूज़ करते हैं, सभी डिवाइसेस जो हैं, सारे मीडिया प्लेटफॉर्म जो हैं, आपकी जानकारी बहुत हद तक अपने पास सेव रखते हैं। काफ़ी सारे एप्लीकेशंस तो आपकी लोकेशन को भी ट्रैक करते हैं, आपकी एक्टिविटीज़ को ट्रैक करते हैं, आपके ट्रांजैक्शंस को ट्रैक करते हैं। व्हाट्सएप ने अपनी पॉलिसीज़ को बता दिया है, ये हमारे लिए बेहतर बात है। इससे हमें क्या सीखना चाहिए? हमें ये सीखना चाहिए क्योंकि आज के दौर में व्हाट्सएप बहुत ज़रूरी हो गया है। छोटे छोटे से छोटा ग्रुप भी अगर हमें बनाना हो तो उस ग्रुप को बनाने के लिए भी हम जो है व्हाट्सएप का सहारा लेते हैं। व्हाट्सएप से हमारी मीटिंग्स होती हैं, हमारी क्लासेस होती हैं, हम कई सारे ऐसे काम जो है व्हाट्सएप से कर रहे हैं आज के दिनों में। तो व्हाट्सएप को अनइंस्टॉल करना एक बहुत ही मुश्किल काम है। ऐसे में हमारे पास क्या ऑप्शंस हैं? हमारे पास ऑप्शंस है कि हमारे पास आज के ज़माने में लगभग लगभग दो मोबाइल फ़ोन्स होते हैं। अगर आपके पास दो मोबाइल फ़ोन्स हैं तो ये है आपका मेन फ़ोन, प्राइमरी फ़ोन, और ये है आपका सेकेंडरी फ़ोन। आप क्या कीजिए, अपने मेन फ़ोन से व्हाट्सएप को निकाल कर सेकंड फ़ोन में आप इंस्टॉल कर सकते हैं। इस फ़ोन को आप ऐसा रखें कि यहाँ पे आप कोई कॉल ना करते हों, कोई ट्रांजैक्शंस ना करते हों, लोकेशन का सहारा ना लेते हों। इस फ़ोन में आप व्हाट्सएप का यूज़ करके व्हाट्सएप की चैटिंग्स, व्हाट्सएप के मैसेजेस, व्हाट्सएप से शेयर करने वाले लिंक्स को आप यूज़ कर सकते हैं। और आपके मेन फ़ोन में आप जो भी काम करते हैं, चाहे वो नेट बैंकिंग हो, चाहे ट्रांजैक्शंस हो, फ़ोन कॉल्स हों, जो भी हो, वो आप अपने मेन फ़ोन में रख सकते हैं। ऐसा करके हम व्हाट्सएप की पॉलिसीज़ के अंदर भी अगर आ जाएंगे तो हमें आ, कोई ज़्यादा बड़ा ख़तरा नहीं होगा, ज़्यादा ज़्यादा बड़ा कोई privacy लॉस हमारा नहीं होगा और व्हाट्सएप को हम जारी रख पाएंगे। क्योंकि व्हाट्सएप ने ये बहुत अच्छा कर दिया है कि तीन महीने के लिए ये टर्म्स और पॉलिसीज़ को आगे बढ़ा दिया है। तो हमारे पास अभी अच्छे से अच्छा समय है कि हम अपने डिवाइस को और अपने व्हाट्सएप की आदत को जो है थोड़ा कम करें और उसको हम दूसरे अपने फ़ोन पर स्विच कर दें। एक और मैं आपको इसमें ऐड करना चाहूँगा, व्हाट्सएप ने अभी अपनी पेमेंट सुविधा चालू की है। कुछ अपडेट्स आएंगे, इसके बाद व्हाट्सएप में आप यूपीआई के थ्रू पैसे का लेन देन भी कर पाएंगे, पेमेंट जो है। तो अगर आप उस ऑप्शन का इस्तेमाल ना करें तो भी हमारे लिए बेहतर हो सकता है, क्योंकि हमें यूपीआई से एक बैंक को लिंक करना होगा व्हाट्सएप से, जिससे कि हम उसमें अपने सारे ट्रांजैक्शंस को का आदान प्रदान कर पाएंगे। तो अगर हम व्हाट्सएप पेमेंट सुविधा का भी इस्तेमाल ना करें तो भी हमारे लिए ये सब कुछ जो है बेहतर हो सकता है। तो ये था मेरा एक छोटा सा वीडियो। आशा करता हूँ कि आपको मेरा वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया है तो आप इसको लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। मेरा नाम है Vivek Bhardwaj. Thank you.